तो यह देखिए फ्रेंट्स हमारा गर्मा गर्म मसालेदार बैगन भाजी बनके तयार है हेलो फ्रेंट्स मैं राजीब और राजीब की चैनल इंफर्म आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे बैगन भाजी तो चलिए बिलागसिक देरी के सुरू करते हैं कि बैगन भाजी बनाने के लिए फ्रेंट्स हमने एक बैगन लिया है और इसके उपर वाले डंठल को हम काटके निकाल देंगे और इसे पहले बीच से हम दो भागों में काट लेंगे इसे आप चाहें तो अलग-लग सेफ में भी बना सकते हैं इस से राउंड-राउंड सेफ में भी काटके अप उसे बाजी के रूप दे सकते हैं तो हमने यहां पे लंबे-लंबे सेफ में काटा है तो इस परकार से हमने फिर कटे वे भाग को दो भागों काटा है उसके बाद फिर हमने इस बैगन की तुक्रे को तीन भागों में काटा है वैसे आप चाहे तो आप अपने हिसाब से बैगन का सेफ रख सकते हैं जैसा आपको को से पसंद हो बस थोड़ी सी लंबी होनी चाहिए ताकि लगए कि बैगन भाजी हम खा रहा है कि चुटी-चुटी पीसों में उत्ता चान नहीं लगता है कि उसी बढ़ेगा तो चुटी-चुटी पीसों से भी एक बैगन को इस प्रकार से आप में काट लिया है एक बैगन को ने 12 पीछ इसमें काते हैं कि यह बैगन थोड़े बड़े थे उन सब को अब हम अच्छे से दो लें अ कि बढ़न को दोएंगे जरूओ फ्रेंट्स क्योंकि दोने के बाद इसमें मसाले अच्छे से चिपक जाएंगे कटने के बाद जोड दोएंगे अब हमने मसाले लिया है अधि चमच धन्या पॉडर अधि चमच जीरा पॉडर और अधि चमच लाले मिर्च पॉडर हल्दी अधि चमच और गरम मसाला वन वह फोर चमच और यहां पर हमने आमचूर पॉडर का इस्तमाल किया है आप चाहे तो इसे नहीं भी दे सकते हैं आपके घर में जो मसाले उसे से आप काम कर सकते हैं कि आप इसमें चाहिए तो निम्बू भी डाल सकते हैं आम चुछ पोड़र के जगह पर तो इन सब मसाले को में इस प्रकार से मिलाएंगे चम्मच की मदद से और थोड़ी सी हम आदी चम्मच के पानी एड़ करेंगे ताकि यह मसाला अच्छे से इसमें चिपक जाए तो यह देखिए हमारा फाइनली मसाला मिल चुका है अब हम इसे सेट होने के लिए पांचनेट क तो यह देखिए हमने पांच मुट के बाद यह देखिए हमारा मसाल अच्छे से इसमें सेट हो चुका है अब हम इसे अब इसे फ्राइ करेंगे लेए है करने के लिए यू व्रैंट यह आप चाहे तो तबर में बना सकते हैं यह कडाही में इस बनास को ओर निरी असbn d fusion ए तो यह देखिए हमने सारे डाइगन को फ्राइपेन पे डाल दिया है तो दो से तीन मिनिट के बाद हम इसे बाड़ी-बाड़ी से इसको पलट देंगे क्योंकि यह मारे एक तरफ सिख चुका अच्छे से विल्कुल फ्लेम को लोटू मिडियम पर ही रखना ज्यादा तेज नहीं करेंगे नहीं तो यह उपर से जल जाएगा और अंदर से यह पकेगा नहीं तो यह देखिए हमारा बहुत अच्छे से पकड़ा है यह केवल इसमें बारी की फ्लेम पर देना आज को हम ज़्यादा तेज नहीं करेंगे विल्कुल फ्लेम पर पताएंगे तो यह देखिए हमारा फाइनली पक चुका है तो अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं तो यह देखिए हमारा बैगन वाजी बन के तयार है फ्रेंट इ यह बहुत ही जटपट बनने वाली रेसिपी है यह 10-15 मिट के अंदर में बन जाएगा यह रेसिपी अगर यह रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर गंटी के वेल आकम को दवना ना भूले ताक किसी ते अगर रेसिपी आपको आगे भी मिलती रहे जाए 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 वाराद